लाल गंज में कल सामनी जी सिख छी का अंकीता सर्मा की अज्यात अपराधियो द्वारा गोली मार कर हत्याक कर देने के बिरोध में लाल गंज नीजी सिख छक संग एबं अखिल भारतिय बिद्यार्थी परिशत के नित्रित्मे में बैसाली जीला परसासन बैसाली एसपी तथा लाल गंज परसासन का सव यात्रा निकाला गया जिसे सार्थक कोचिंग संस्थान के निकट से नूनू बाबु रोड गांधी चोख होते हुए तीन पुलवाज चोख पर भी सरजित किया गया जिसमें नीजी सिक्षक और अखिल भारतिये बिद्यार्थी परिशत के कारीकरताओं ने बैसाली एसपी गोबैक और बैसाली जिला परसासन हाय हाय का नारा लगाया और पुलिस को अंकीता के हत्यारा को पकरने के लिए 24 घंटे का बक्त दिया अन्याथा नीजी सिक्षक संग और अखिल भारतिये बिद्यार्थी परिशत के द्वारा आगे भी चरनवत तरीके से बिरोधमार्च और परदर्शन किया जाएगा हम बैसाली जिला के जिला परसासन का अस्पी का पुतला धन अर्थी जुलुस निकालने के बाद पुतला धन करने का काम किये हैं आज विगत दस दिन के अंदर में दो छात्राओं का हत्या हुआ एक महुआ में दूसरा कल संध्या में लाल गंगी इस हत्या से हमारे छात्रा कोडोशित हैं हम लोगों को अस फुर्न रूप से सुरक्षाम नहीं मिल पा रहा है हम लोगों हमारी छात्रा बहनों को आए दिन आते जाते छेर छर किया जाता है अंतिम इसका परिनाम है कि कल हत्या का रूप में बदल गया तो मुझे जिला परशासन से ये मांग करना है कि अबिलम 24 घंटे के अंदर अगर वो हत्यारों का गिरतारी नहीं करते हैं तो विद्यार्ती परशद पूरे बिहार में और अंदोलन करने पर भी बस होगी जितेंद्र यादव विश्विद्याले संजोजक भियार विश्विद्याले मुझपरपूर्ण आज जो अंकीता सर्मा की जो हत्या हुई है परशासन अभी तक जो नाकाम है कल्सा में उसकी हत्या हुई है और बिगत 12-14 घंटा होने जा रहा है और परशासन अभी तक नाकाम है परशासन इस गुथी को सुल्जान में पूर्टा फेल है इसी निमित आज लाल गंद के नीजी सिक्छक संग के द्वारा और विद्यार्थी परशद के द्वारा आज पुतला धंगा कारच करम किया गया और परशासन को यह सिताब नहीं देती है कि यदि 24 घंटा के अंदर यदि अंकीता सर्मा के हत्यारे को ताय द्यारेस्टिंग नहीं होता है तो कल से नीजी सिक्छक संग और विद्यार्थी परशद के द्वारा चरनबद आंदोलन किया जाएगा मनिज कुमार नीजी सिक्छक संग अध्यक्ष और अखिर बारते विद्यार्थी परशद जीला संजुज़क